तो गाइस जिन दोनों आप देख रहे हो कि भारत में काफ़ी ज़्यादा बीमारियां फैल रही हैं, जैसे सर्दी है, खांसी है, जुकाम है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिल रही है और डेंगू का काफ़ी ज़्यादा बोलबाला है। और किसी भी बड़ी बीमारी की शुरुआत पहले सर्दी खांसी से ही होती है, कफ से ही होती है, जुकाम से ही होती है। किसी भी छोटी बीमारी बड़ी बीमारी के रूप में कन्वर्ट तभी होती है जब उन्हें पहले छोटी बीमारी होती है, जैसे कि सर्दी खांसी जुकाम। तो आज की इस वीडियो में आपको भारत के टॉप फाइव कफ सिरप के बारे में बताएंगे, जिनका इस्तेमाल करके आप शुरुआती तौर पर ही इन जो बीमारियां हैं सर्दी खांसी जुकाम को बिल्कुल ठीक कर सकते हो। यदि आपकी परेशानी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है तो उस सिचुएशन में आप डॉक्टर से ज़रूर परामर्श लें, एक अच्छी मेडिसिन का इस्तेमाल करें, अपनी बॉडी का चेकअप करवाएं, तभी किसी चीज़ का इस्तेमाल करें। लेकिन यदि आपको शुरुआती तौर में कुछ लक्षण दिखाई रहे हैं कि आपको सर्दी होने वाली है, खांसी होने वाली है, कि आपका कफ बढ़ने वाला है, तो उस सिचुएशन में आप इन सिरप का इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसलिए वीडियो के साथ एंड तक बने रहें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बेस्ट कफ सिरप मेडिसिन की लिस्ट में सबसे पहले बात करते हैं हम डाबर के हनीटस सिरप की। डाबर का हनीटस सिरप इस मामले में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद देखा गया है, काफ़ी ज़्यादा लाभकारी है। अगर हमें शुरुआती तौर पर खांसी है, सर्दी है या कफ हमारी बॉडी में ज़्यादा ही बन रहा है तो इन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए डाबर का हनीटस सिरप काफ़ी अच्छा माना गया है। यदि आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो डॉक्टर के रिकमेंडेशन पर आप कोई भी सिरप इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन आपको अभी हुआ है, कुछ लक्षण ही आपको दिखाई दिए हैं तो आप डाबर के हनीटस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हो। ये फुल्ली आयुर्वेदिक है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। इसमें तुलसी मुलैठी जैसी नेचुरल हर्ब्स का इस्तेमाल किया गया है जो हमारी इन इंटरनल प्रॉब्लम्स हैं, जो सर्दी बन रही है, सर्दी लग गई है क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है, उसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं, तो ये उन प्रॉब्लम्स को दूर करने में हमारी बॉडी की हेल्प करेगा। अब बात करते हैं दूसरे सिरप की, तो चरक फार्मा का कोफाल सिरप इस मामले में काफ़ी अच्छा देखा गया है। यदि आपको ड्राई कफ है, वेट कफ है तो उसको ठीक करने के लिए चरक फार्मा का काफ़ी नाम है इस सिरप का। इस मामले में इस सिरप की एक और खासियत ये है कि हमारे सांस संबंधी बीमारियों को भी ठीक करने में साथ साथ में हेल्प करता है। यदि एलर्जी की वजह से कोई भी हमें खांसी जुकाम हो रही है तो उस एलर्जी को भी ठीक करके हमारे खांसी जुकाम को ठीक करता है। तो इस सिरप भी फुल्ली आयुर्वेदिक सिरप है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। बहुत सारी नेचुरल हर्ब्स का इस्तेमाल किया गया है इसे बनाने के लिए। जो तीसरे नंबर का सिरप है वो है डॉक्टर विद्याज का off and puff Ayurvedic cough syrup. ये भी हमारी इन इंटरनल प्रॉब्लम्स को दूर करने में काफ़ी हेल्प करता है। जो शुरुआती तौर पर खांसी जुकाम होते हैं, जो हमारी बॉडी में कफ बनता है, तो उसे दूर करने में ये सिरप काफ़ी लाभकारी माना गया है। ये आयुर्वेदिक एक सिरप है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये हमारी सर्दी खांसी जुकाम के साथ साथ हमारी लंग्स की जो प्रॉब्लम है उनको भी ठीक करता है। नाक में एलर्जी हो जाती है, उस एलर्जी को भी ठीक करने का काम करता है। अस्थमा बनता है ज़्यादा, उसे भी ठीक करने में हमारी हेल्प करता है। फीवर को भी साथ साथ में ठीक करने में ये सिरप काम में आता है। तो ये इस सिरप के बहुत सारे फ़ायदे हैं, इस सिरप का आप इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं चौथे नंबर के सिरप की। चौथे नंबर का सिरप है हमदर्द जोशीना हर्बल का कफ एंड कोल्ड रेमेडी। ये काफ़ी अच्छा सिरप माना गया है हमारे सर्दी को खांसी जुकाम को शुरुआती तौर पर ठीक करने के लिए। इस सिरप में बारह नेचुरल हर्ब्स का इस्तेमाल किया गया है जो कि बड़ी पावरफुल है हमारी इन इंटरनल प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए, जो शुरुआती तौर पर हमें सर्दी खांसी जुकाम देखने को मिलती है, तो इन प्रॉब्लम्स से इस सिरप का इस्तेमाल करने से बचा जा सकता है। तो बात करते हैं इसके और भी कई सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे गले में खराश होती है, इचिंग होती है, बार बार छींक आती है, तो इन प्रॉब्लम्स में भी ये हमदर्द जोशीना का herbal cough and cold remedy syrup काफ़ी अच्छा माना गया है इन प्रॉब्लम से बचने के लिए। बात करते हैं इस लिस्ट के पाँचवें नंबर के सिरप की, जिसका नाम है डॉक्टर वैद्यनाथ के भृंगराज सब सिरप का। इस सिरप के इस्तेमाल करने से ना हमारे खांसी जुकाम ठीक होंगे, बल्कि हमारी बॉडी में जो कमजोरी आती है सर्दी खांसी जुकाम की वजह से, उसे भी दूर करती है। बहुत सारे और इंटरनल जो प्रॉब्लम्स है, अस्थमा है, फीवर है, उनको भी ठीक करने का काम करती हैं। लेकिन शुरुआती तौर पर अगर आपकी प्रॉब्लम ज़्यादा ही बढ़ चुकी है, कोई और बीमारी उसका रूप ले चुकी है, तो आपको निसंदेह ही किसी डॉक्टर के पास जाने चाहिए, तभी आपका इलाज संभव है। आप किसी भी चीज़ का इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें, तभी उसका इस्तेमाल करना स्टार्ट करें। तो ये भारत के टॉप फाइव ऐसे सिरप थे जो आपके शुरुआती तौर में आपकी हेल्प कर सकते हैं। यदि आपको अपने सर्दी खांसी जुकाम के कुछ लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो उन लक्षण को पहचान कर आप इन सिरप का इस्तेमाल कर सकते हो। तो गाइज ये वो भारत के टॉप फाइव सिरप थे। तो मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए, हमें Instagram पर फॉलो कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि ऐसी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।